Hello everyone, good morning. आज है आपकी 31 अक्टूबर 2024 और आज आपका बहुत ही पावन पर्व है दिवाली। और दिवाली की आप सभी को बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं हमारी Glance Academy टीम के द्वारा, मेरे द्वारा भी। साथ ही साथ हमारा एक और पर्व भी है जिसे हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस कहते हैं, जिस दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की याद में हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस भी मनाते हैं। तो इन दोनों ही त्योहारों की आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज से हम लोग शुरू करने वाले हैं RO-ARO के लिए जो टेस्ट सीरीज थी, UP RO-ARO test series, उस पर हम लोग विचार करना शुरू करेंगे। धीरे धीरे हम टेस्ट पेपर को करेंगे। लेकिन आज की क्लास में जो हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों, टेस्ट सीरीज को करने से पहले हमें ये देखना होगा कि जो 11 फरवरी 2024 को जो आपका पेपर हुआ था, जो पेपर लीक होने की वजह से पेपर को पोस्टपोन कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया, दिसंबर में आयोजित होगा 22-23 दिसंबर को। तो उस पेपर का ट्रेंड क्या था, यूपी स्पेशल से कैसे प्रश्न पूछे गए थे, नेशनल करंट अफेयर्स कैसी पूछी गई थी, जीएस के किस पोर्शन को ज्यादा कवर किया गया था, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, कहां कहां से किस लेवल के प्रश्न आए थे। तो पहले हम उस ट्रेंड को एनालिसिस करेंगे। जैसे मैंने आपको UPPCS Prelims 2023 के पेपर को एनालिसिस कराया था, तो जिससे आपको ये समझ में आया कि हाँ भाई यूपीपीसीएस की अगर तैयारी कर रहे हो तो कौन-कौन से प्रश्न पे या टॉपिक पे ज्यादा फोकस करना होता है। ठीक उसी तरीके से आज हम लोग समीक्षा अधिकारी के पेपर को एनालिसिस करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग कल से टेस्ट सीरीज को भी शुरू कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ऑफिशियल पे मिल जाएगी, Glance Academy ऑफिशियल अगर आप लोग सर्च करोगे तो वहां पे मिल जाएगी। इसकी पीडीएफ मैं आपको क्लास के बाद पोस्ट कर दूंगा। अब चलते हैं, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जीएस की बात करेंगे, ठीक है। आज की क्लास में हम लोग जीएस पढ़ेंगे और कल की क्लास में हम लोग हिंदी को भी कवर कर लेंगे। मैंने हमेशा कहा है कि करंट अफेयर्स को जब भी देखिए, पिछले 8-9 महीनों का करंट अफेयर सबसे इंपॉर्टेंट होता है। 1 ईयर कहा जाता है, लेकिन 8 से 9 महीने, और जिसमें भी क्रूशियल जो होता है ना, एग्जाम्स के लास्ट के 4 मंथ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब जैसे दिमाग में आप लोग ये रखना कि भाई आपका जो पेपर हुआ था वो कब हुआ था, फरवरी 2024 में। मान के चलो कि जनवरी का करंट अफेयर्स नहीं पूछा गया होगा, लेकिन पूरे दिसंबर का पूछा गया होगा। तो अब हम देखते हैं, पहला ही प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने वर्ष 2023 में वाराणसी को अपनी पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया है? तो ये आपका यूपी स्पेशल होने के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का भी एक प्रश्न हो गया, क्योंकि ये किसी और ने नहीं, एससीओ के द्वारा घोषित की गई थी, यानी शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसे हम लोग कहते हैं, इसके द्वारा भारत के साथ संबंधों को बेहतर करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या किया गया, वाराणसी को सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। तो यहाँ पर ये जो प्रश्न हो गया ये आपका यूपी स्पेशल होने के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय प्रश्न भी हो गया। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे इस प्रश्न को पूछने के पीछे का अगर लॉजिक देखिए, 16 सितंबर 2022 को शंघाई सहयोग संगठन के राष्ट्र अध्यक्षों की परिषद की समरकंद उज्बेकिस्तान में आयोजित 22वीं शिखर जो बैठक थी वो वाराणसी को वर्ष 2022-23 की अवधि के लिए पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। इस प्रमुख सांस्कृतिक आउटरीच कार्यक्रम के फ्रेमवर्क के अंतर्गत 2022 के दौरान वाराणसी में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। 17 से 18 मार्च 2023 के मध्य शंघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक भी वाराणसी में हुई थी। अब यहाँ पर एक चीज और देखो आप कि भारत एक महत्वपूर्ण देश है इन जैसे संगठनों का, तो यहाँ पर ऐसे संगठनों से एक प्रश्न और बन सकता है। कौन सा बन सकता है? एक तो आपको एससीओ का पढ़ना है, क्योंकि एससीओ की इस बार जो मीटिंग होने वाली है वो नवंबर में होने वाली है और कहाँ पे होगी? पाकिस्तान में होगी। ये पहले से ही आयोजित होने का पूरा कार्यक्रम शेड्यूल्ड हो जाता है, तो यानी एससीओ हो गया एक इंपॉर्टेंट। दूसरा इसी के साथ आपको याद रख लेना है ब्रिक्स को, ठीक है। ब्रिक्स भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है भारत के लिए। ब्रिक्स की इस बार जो अक्टूबर नवंबर में जो मीटिंग होने वाली है, कि साथ सितंबर में, हाँ अक्टूबर में होने वाली है, वो आपकी होगी कजान में। कजान कहाँ पे होता है? रूस में। तो ये दो महत्वपूर्ण संगठन जो भारत के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। अब आप लोग सार्क वगैरह का ना छोड़ दिया करो, मतलब सार्क जो है कि खुद भारत के नेतृत्व जो होते हैं, शीर्ष नेतृत्व अधिकारी, प्रधानमंत्री खुद कहते हैं कि अब ये हमारे काम का नहीं रह गया, क्योंकि इसमें पाकिस्तान जैसा खुरापाती देश है जो कंट्रोल नहीं होता है। साथ ही साथ आप सार्क हो गया या फिर नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट हो गया, ये सभी संगठनों को इग्नोर किया करिए। पिछली बार आपने देखा होगा सार्क की मीटिंग में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाइकआउट कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि उसका व्यवहार अच्छा नहीं है, उस वजह से बांग्लादेश ने भी मना कर दिया और भी अन्य देशों ने भी मना कर दिया। तो ये भारत की शक्ति को प्रदर्शित करता है कि भारत जहां शामिल नहीं हो रहा है वहां पे और भी हमारे पड़ोसी देश हमारे समर्थन में खड़े हो जाते हैं। तो ये प्रश्न यहां से समझ में आ गया कि कैसा और अगला प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट एक और आप यूपी स्पेशल देखिए, तुलसीदास जी के बारे में पूछा जा रहा है। जीएस में आपने कहीं पर भी तुलसीदास जी के बारे में नहीं पढ़ा होगा क्योंकि हिंदी साहित्य से संबंधित है, ऑप्शनल से संबंधित है, वो भी यूपीपीसीएस में तो हिंदी साहित्य भी नहीं है, लेकिन फिर भी उत्तर प्रदेश स्पेशल को ये प्रश्न बनाया गया। कैसे? तुलसीदास जी के संदर्भ में तुलसीदास जी का जन्म बांदा जनपद के राजापुर नामक ग्राम में हुआ था। उनकी पत्नी का नाम गीतावली था और यहाँ पे दोनों कूट में से देखना था कि केवल पहला वाला तो सही था लेकिन उनकी पत्नी का नाम गीतावली नहीं था। तो क्या प्रश्न बनेगा अगर आप देखोगे कि तुलसीदास जी का जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में 1532 ईस्वी को हुआ था और उनके पिता का नाम आत्माराम शुक्ल दुबे और माता का नाम हुलसी था, लेकिन उनकी पत्नी का नाम क्या था? रत्नावली था, गीतावली नहीं था, रत्नावली नाम था। तो ये उत्तर प्रदेश से स्पेशल होने के साथ साथ हिंदी साहित्य में जो उत्तर प्रदेश का योगदान है उससे संबंधित ये प्रश्न पूछा गया था। हालांकि मैं, अ, यूपी स्पेशल पेपर 5 और पेपर 6 के नोट्स बना रहा हूं। हालांकि इससे पहले लक्ष्य भेद नाम से हमारे जो नोट्स हैं वो भी आप देख सकते हो मेंस आंसर राइटिंग के लिए, जिसमें जीएस पेपर 4 एथिक्स कंप्लीट है, जीएस पेपर 1 में हिस्ट्री और ज्योग्राफी कंप्लीट है, जीएस पेपर 2 में पॉलिटी कंप्लीट है, internal security, disaster management, Indian society, इन सभी के नोट्स आप हमारी व्हाट्सएप टीम से कांटेक्ट करके परचेस कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर मैं आपको लिख देता हूँ eight five two seven five nine four six three six. तो इस तरीके से आपको यूपी स्पेशल में जब मैं आपको नोट्स बना के दूंगा, प्रोवाइड कराऊंगा, तो वहां पे इन सभी चीजों का योगदान रहेगा कि उत्तर प्रदेश से हिंदी साहित्य का क्या-क्या योगदान है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करेंगे।
अब यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखेंगे, कथन और कारक के बारे में हमसे पूछा जा रहा है। तो जरा इस प्रश्न को देखो। अच्छा, अभी तक के प्रश्न में आप देख रहे हो कि कैसे स्टेटमेंट वाइज प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसा यूपीपीसीएस में क्या होता है ना कि डायरेक्टली कई बार फैक्ट पूछता है उत्तर प्रदेश स्पेशल के प्रश्नों को भी लेकर, लेकिन यहाँ पर समीक्षा अधिकारी का जो पेपर हुआ इस बार 2021 से काफी ट्रेंड अलग था, क्योंकि पहले होता था कि वन लाइनर या मैचिंग वाले प्रश्न आते थे। इस बार लगभग लगभग थर्टी टू फोर्टी प्रश्न पूरे जीएस के पेपर में ही, जहां 140 प्रश्न आते हैं जिसमें रीजनिंग भी आती है, अगर रीजनिंग को भी हटा दे तो 120 प्रश्नों में लगभग थर्टी टू फोर्टी प्रश्न स्टेटमेंट वाइज पूछे गए हैं। और स्टेटमेंट वाले जो प्रश्न होते हैं ना, वहां पे आपको एलिमिनेट करने का ऑप्शन खत्म हो जाता है। अगर आपको नॉलेज होगी तभी आप कर पाओगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि एलिमिनेट वाले मेथड में तो वहां पे मौका रहता है कि हम भाई तीन में से चार में से एक या दो भी जान रहे होते हैं तो हम वहां पे टिक कर पाते हैं, लेकिन स्टेटमेंट में नहीं हो सकता। तो उसके लिए आपको डिटेल पढ़ना बहुत जरूरी होता है। जैसे अगर आप देखोगे संवाद कौमुदी एक बंगाली साप्ताहिक के संपादक राजा राम मोहन राय जी थे, ठीक। दूसरा है विधवा जलाने की प्रथा की निंदा करते हुए उनके लेख इसमें प्रकाशित हुए थे। विधवा जलाने का मतलब हो गया जो सती प्रथा का विरोध इन्होंने किया था, बिल्कुल सही है, इन्होंने ही किया था। लेकिन क्या सती प्रथा के बारे में जो भी विचार थे वो संवाद कौमुदी में लिखे थे और वो क्या बांग्ला साहित्य थी? तो ये बातें आती हैं यहाँ से, तीन बातें कि पहला तो संवाद कौमुदी क्या बंगाली साप्ताहिक थी, ठीक है, क्योंकि इन्होंने मिरातुल अखबार भी निकाला, संवाद कौमुदी भी निकाले, बहुत सारे पत्र इन्होंने निकाले थे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो रहा है, अर्थात ए और आर दोनों सत्य है और लेकिन आर ए की व्याख्या नहीं करता है। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर हम पूरा डिटेल थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं, एनसीईआरटी से लिया गया है कि 4 दिसंबर 1821 को राजा राम मोहन राय जी ने संवाद कौमुदी नामक साप्ताहिक पत्र लॉन्च किया। तो पहली चीज, संवाद कौमुदी कैसा है? साप्ताहिक पत्र है। साथ ही साथ ये बंगाली भाषा में भी है। अखबार के क्रेडिट में राजा राम मोहन राय जी का नाम नहीं था, इसके बजाय अखबार को आधिकारिक तौर पे भवानी चरण बंदोपाध्याय द्वारा संपादित किया गया। ये जो भवानी चरण बंदोपाध्याय हैं, ये स्टार्टिंग में तो राजा राम मोहन राय जी के समकक्ष होते हैं, उनके समर्थक होते हैं, लेकिन जब से इन्होंने जब से इन्होंने सती प्रथा का विरोध किया था तभी से भवानी चरण बंदोपाध्याय ने क्या किया, इनका विरोध करना शुरू कर दिया, क्योंकि वो रूढ़िवादी थे। वो मानते थे कि जो मान्यता चली आ रही है, जो परंपरा चली आ रही है, उसे चलने दो। अखबार न केवल सती प्रथा यानी विधवा जलाने की प्रथा को खत्म करने के आंदोलन में सबसे आगे था, बल्कि इसने कई अन्य प्रगतिशील मूल्यों को भी बढ़ावा दिया। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर एक और प्रश्न की बात करते हैं। अब देखो, जैसे ये एक हो गया आपका रीजनिंग का प्रश्न कि एक बोर्ड पर पांच समांतरली ऊर्ध्वाधर रेखाएं खींची गई, बोर्ड पर पांच ऊर्ध्वाधर रेखाएं, ये सब। तो ये हम यहाँ पर रीजनिंग को सॉल्व नहीं करेंगे अभी, क्योंकि रीजनिंग को मैं यहाँ पे नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं जीएस को आपको समझाना चाह रहा हूँ। अब जैसे यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग भी आप देखोगे तो चलो अच्छा, कोडिंग डिकोडिंग तो थोड़ा ईजी रहता है, समझाने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। अब यहाँ पे लिखा है कॉर्पोरेशन, अब इसको क्या लिखा है, प्रोक्रेशन। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि ये क्या अपोजिट किया गया है या सेम किया गया है, तो उस तरीके से यहाँ पे तोड़ने का पैटर्न दिखाया गया है। जैसे अगर आप देखोगे कॉर्प को अलग तोड़ा गया, फिर इसके आगे के शब्द को अलग तोड़ा गया है और फिर इसके शब्द को अलग तोड़ा गया है और इसको अल्टरनेट लिया गया। जैसे फर्स्ट वाले लेटर को लास्ट से मिला दिया, लास्ट वाले लेटर को फर्स्ट से मिला दिया गया, फिर यहाँ पे ये आपस में अपोजिट किए गए हैं। यहाँ पर देखिए फर्स्ट को लास्ट, लास्ट को फर्स्ट से, तो इस तरीके से आपको इसको भी इसी तरीके से आपको तोड़ना पड़ेगा तीन अलग-अलग पार्ट में। और, अ, मतलब जुडिशियल को, जुडिशियल देखिए आठ अक्षरों का होता है तो चार चार अक्षरों का हमने तोड़ लिया, इस तरीके से इसको किया जा सकता था। अब जैसे यहाँ पे लिख रहा है निम्न में से कौन सा मैग्नीज उत्पादक क्षेत्र कर्नाटक में स्थित नहीं है, तो कर्नाटक में जो स्थित नहीं है वो पूछा जा रहा है आपसे। लेकिन आपको इससे पहले एक और अपडेट दे देता हूं मैं कि इससे संबंधित हमने घटनाचक्र शॉर्ट नोट्स कंप्लीट किए हैं। जो घटनाचक्र पूर्वावलोकन होती है उसके एडिशन को हमने in hand hand written short notes तैयार किए और जहां से 11 फरवरी के एग्जाम्स में दोस्तों एक दो नहीं लगभग 55 से अधिक प्रश्न आए थे डायरेक्ट। मैंने खुद प्रूफ वीडियो भी बनाई थी, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। साथ ही साथ ये पूरी संभावना है मुझे कि यूपीपीसीएस में भी इन नोट से लगभग 60 प्लस प्रश्न आपको डायरेक्टली जीएस के देखने को मिल सकते हैं। तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे घटनाचक्र शॉर्ट नोट्स की प्लेलिस्ट को देखिए, वहां पर आपको आइडिया लग जाएगा कि ये नोट्स कितने यूजफुल हैं। टॉपिक पे दोबारा आते हैं। यहाँ पूछ रहा कौन से मैग्नीज उत्पादक कर्नाटक क्षेत्र में स्थित नहीं है। आपको अगर मान लो मैग्नीज उत्पादक नहीं पता है तो एलिमिनेट कैसे करना, अगर आपको उसकी लोकेशन भी पता है कि ये कर्नाटक में स्थित है या नहीं, बस इतना पता होना चाहिए। फिर चाहे वो मैग्नीज के लिए हो, कोयले के लिए हो, लिग्नाइट के लिए हो, सोने के लिए हो, किसी के लिए भी हो। सिमोगा आपने सुना होगा पढ़ाई के दौरान या किसी भी दौरान कि भाई कर्नाटक में स्थित है। बेल्लारी आपने सुना होगा, सोने की खान के लिए भी यहाँ फेमस है। और चिकमंगलूर भी आपने सुना होगा, कॉफी वगैरह के उत्पादन के लिए फेमस रहता है। तो ये तीनों ही क्षेत्र आपको कर्नाटक में मिलेंगे, लेकिन श्रीकाकुलम, श्रीकाकुलम आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो इस तरीके से सी ऑप्शन यहाँ पर अलग हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखो ये इन्होंने लेटेस्ट डेटा दिया है कि इंडियन मिनरल ईयरबुक 2021 के अनुसार 2020-21 में मैग्नीज का उत्पादन तीन बड़े राज्य क्रमशः एमपी करता है सबसे अधिक, फिर उसके बाद जो है कि महाराष्ट्र करता है, फिर थर्ड नंबर पे ओडिशा करता है। ये तीन बड़े उत्पादक राष्ट्र हैं। हालांकि मैंने इसके बारे में पढ़ा रखा है आपको, आर्थिक परिदृश्य जो परीक्षा वाणी की थी उसमें मैंने डिटेल से पढ़ाया है। आगे देखते हैं, यहाँ पर नीचे दिए गए कथन पर विचार करते हैं। रोस्कोमोस के चंद्रमा पर लूना 25 मिशन का उद्देश्य चंद्रमा तक पहुंच की गारंटी सुनिश्चित करना था। रूस और चीन मिलकर अमेरिका के नेतृत्व वाले आर्टेमिस समझौते के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय चंद्र अनुसंधान स्टेशन का नेतृत्व कर रहे हैं। अब यहां पर अगर आपको याद होगा कि हमारा चंद्रयान लॉन्च हो रहा था, चंद्रयान 3 को यह था कि भाई अगस्त में पहुंच जाएगा, 23 अगस्त 2024 को पहुंचा भी, ठीक है, सॉरी 23 को 2023 में पहुंच गया था। और इस वजह से उसी दौरान लूनर या लूना कह देंगे 25 जो कि रूस के द्वारा भेजा गया था, और ये कई बार ये हो रहा था कि शायद दोनों ही एक साथ लैंड करेंगे या दोनों कहीं टकरा ना जाए, बहुत सारी संभावना थी। लेकिन हमारा लक, हमारा सौभाग्य हमारे साथ था, हमारे इष्ट देवता हमारे साथ थे, लेकिन लूना जो है कि लैंड करने से पहले ही क्रैश कर गया। तो ये इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि जो सही स्टेटमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, कि ए और आर दोनों ही सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। क्योंकि देखो जो रोस्कोमोस थी, रूस की जो स्पेस एजेंसी है, उसने गारंटी दी थी कि भाई लूना 25 तो जो है कि बहुत आसानी से चंद्रमा की सतह तक पहुंच जाए, क्योंकि कोई भी स्पेस एजेंसी होती है वो कभी भी संभावनाओं पे काम नहीं करती, हमेशा कहते हैं ना तथ्यों के आधार पे काम करती, भाई हम पहुंच जाएंगे। वो संयोग अलग था कि वो वहां पे क्रैश कर गया, क्योंकि हमने भी तो चंद्रयान 2 भेजा था, हमारा लैंडर मुश्किल से आधे किलोमीटर की दूरी पे ही क्रैश कर गया था। चंद्रयान 2 की मैं बात कर रहा हूँ, थर्ड तो हम लोग सफलता अभी प्राप्त की, अदरवाइज चंद्रयान 2 अगर हमारा सफल हो जाता, आधे किलोमीटर की दूरी को और कवर कर लेता, तो हम उसी समय इस सफलता को अर्जित कर चुके होते 2018 के आसपास। तो ये किस्मत अच्छी नहीं थी उसकी, तो ठीक वही लूना के साथ भी हुआ, लेकिन गारंटी तो उन्होंने दी थी। साथ ही साथ ये रूस और चीन ने मिलकर जो है आर्टेमिस समझौते के खिलाफ इसको शुरू किया था। तो दोनों ही बातें सही है यहाँ पे। अब चलते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 8 को देखिए। अब यहां से एक चीज आप देख पा रहे होगे कि यूपी स्पेशल का प्रश्न जैसा यूपीपीसीएस पूछता है डायरेक्टली फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, वैसा इन्होंने नहीं पूछा है। वैसा ना पूछ के समीक्षा अधिकारी में स्टेटमेंट वाइज, चाहे वो तुलसीदास जी का हो गया, वाराणसी की सांस्कृतिक राजधानी हो गया, या फिर आपके सामने एक नई योजना है नंदिनी कृषक समृद्धि योजना के बारे में। इस योजना में केवल केवल वर्ड पे हमेशा ध्यान दिया करो, क्योंकि अक्सर होता है कि एग्जाम्स में ये वर्ड जो होते हैं कभी नहीं, केवल, जो रियलिस्टिक अप्रोच से बहुत अलग होते हैं, जमीनी हकीकत से बहुत काल्पनिक में होते हैं, वहां पर ये स्टेटमेंट अक्सर गलत हो जाते हैं। लेकिन यहां पर देखते हैं हम लोग कि साहिवाल, गिर, थारपारकर, गंगा तीरी प्रजाति की दुधारू गाय ही सम्मिलित है, केवल 4 प्रजातियों को शामिल किया गया है और लाभार्थी के पास गोपालन का कम से कम 1 वर्ष का अनुभव होना चाहिए। तो यहाँ पे जो सही कथन पूछ रहा है कि केवल पहला तो सही है लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है। अब देखो यहां से एक और प्रश्न आपको समझ में आ गया। साहिवाल तो आपने सुना होगा कि भैया कि साहिवाल आपकी गाय की प्रजाति है, लेकिन बहुत सारे बच्चे गिर प्रजाति को सोचते होंगे कि ये शेर की प्रजाति, क्योंकि गिर राष्ट्रीय उद्यान आपका गुजरात में है, वहां पे शेर रहते हैं, तो ये कंफ्यूजन निकाल दो दिमाग से। थारपारकर को बहुत सारे बच्चे भैंस की प्रजाति भी समझते हैं। पीवाईक्यूज में भी आप देखोगे पूछा गया थारपारकर और दोबारा आ गया, तो थारपारकर क्या है, गंगा गाय की एक प्रजाति होती है। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा वाला गलत है। यहां पर अगर मैं इसको फिर से बताना चाहूं कि नंदिनी कृषक समृद्धि योजना राज्य में मवेशियों की नस्ल में सुधार एवं दूध उत्पादन बढ़ाने हेतु नंद बाबा मिशन के हिस्से के रूप में शुरू की गई। पहला चरण 2023-24 में प्रदेश के 10 मंडल के मुख्यालयों के जनपद में, जैसे अयोध्या, गोरखपुर, वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर, झांसी, मेरठ, आगरा, बरेली में संचालित की जा रही है। इस योजना में साहिवाल अथवा गिर अथवा थारपारकर नस्ल के 20 गौवंश के साथ साथ 5 गंगातीरी नस्ल की गायों के लिए भी अनुदान दिया गया। लगभग जो है कि तीस लाख पचास हजार रुपए का अनुदान दिया गया। पात्रता क्या होगा? पहली चीज कि लाभार्थी वहां का स्थानीय निवासी हो, उत्तर प्रदेश का, आधार कार्ड व पहचान पत्र में से कोई भी एक आईडी प्रूफ उसकी उपलब्ध होनी चाहिए, और उसके पास गोपालन या महिष पालन, ठीक है, इसका कम से कम उसके पास तीन वर्षों का अनुभव भी होना चाहिए। एक वर्ष का अनुभव नहीं, तीन वर्ष का। और स्टेटमेंट क्या था एग्जाम में? एक वर्ष का। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना कि यहाँ से जो जीएस और करंट अफेयर्स है, स्पेशली जीएस जनरल स्टडीज के जो टॉपिक हैं, जो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, उनके प्रश्नों को जरूर तैयार करके जाना, क्योंकि मैक्सिमम ये चांस होता है कि ये प्रश्न आपके यूपीपीसीएस में रिपीट होते हैं। इसका प्रमाण क्या है कि 2021 के जो मेंस का एग्जाम था RO-ARO का, 2021 मेंस का जो एग्जाम था आरओ का, वहां से डायरेक्टली पांच प्रश्न इन्होंने 2022 के प्रीलिम्स में उठा दिए थे यूपीपीसीएस में। मैं प्रूफ बता रहा हूं, आप पीछे जाके देख भी सकते हो इस प्रूफ को। ठीक इसी प्रकार से 2016-17 के दौरान भी जो समीक्षा अधिकारी का पेपर हुआ था, उन पेपर के प्रश्नों को करीब सात से आठ प्रश्न उठा के डायरेक्टली यूपीपीसीएस में पूछ लिया गया था 2019 के पेपर में। तो ये चीजें होती है एनालिसिस करने की जो आपको करना चाहिए, इसीलिए मैंने आज शुरू किया है पीवाईक्यूज एनालिसिस से। अब यहां पे आ जाते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन की, जौनपुर को सिराज ए हिंद के नाम से जाना जाता है, या ये भी कह सकते हैं कि पूर्व का सिराज भी कहा जाता है। जौनपुर सरकी काल में शिक्षा का एक महान केंद्र के रूप में उभरा था, बिल्कुल सही बात है। सिराज आपका ईरान या इराक, यहाँ का एक प्रमुख शहर है जहाँ पे शिक्षा व्यवस्था बहुत उन्नत अवस्था में थी, उसकी तुलना उत्तर प्रदेश के जौनपुर शहर से की गई, इसीलिए इसको पूर्व का सिराज भी कहा जाता है। और सरकी वंश जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है जौनपुर के इतिहास में, तो इसी सरकी वंश के दौरान अटाला मस्जिद हो गई, झज्जर मस्जिद हो गई, लाल दरवाजा हो गया, ऐसे ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाए गए थे स्थापत्य कला के दौरान। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहता है, यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट आपके सही हो जाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। एक चीज और नोटिस कर रहे हो आप, आपने अगर पीवाईक्यू जितने भी सॉल्व किए होंगे तो अक्सर आपको पहला स्टेटमेंट देखने को मिलता है, मतलब पहला ऑप्शन देखने को मिलता है ए और आर दोनों सत्य हैं, दोनों व्याख्या कर रहे हैं। बी नंबर पे आता है कि व्याख्या नहीं कर रहे हैं, सी नंबर पे आता है ए गलत और डी नंबर पे आता है आर गलत, कुछ इस तरीके से। लेकिन इस बार एग्जामिनर ने आपके माइंड को कंफ्यूज करने के लिए ये डी में तो दे दिया कि व्याख्या नहीं कर रहा है और बी में दे दिया व्याख्या कर रहा है, क्योंकि एक पास नहीं किया, नजदीक नहीं किया है, ऑप्शन के बीच में गैप रख दिया है, सी वाला डाल दिया, ए वाला डाल दिया, इस वजह से आप कंफ्यूज भी हो सकते हो। तो ये चीजें भी ध्यान देना पेपर को सॉल्व करते हुए। अगर हम बात करें इब्राहिम सरकी, इब्राहिम शाह सरकी जौनपुर के सरकी वंश का सबसे महान शासक था। वह विद्या और कला का प्रेमी था। उसके शासनकाल में एक नवीन प्रकार की शैली, जिसे सरकी कला भी कहते हैं, इस शैली में साधारण प्रकार की मीनारें हटा दी गईं, उसमें हिंदू प्रभाव के चिन्ह झलकने लगे। उसने स्वयं सिराज ए हिंद की उपाधि भी धारण की। उसके समय में जौनपुर की सांस्कृतिक ख्याति चारों तरफ फैल गई थी। भारत पूर्व का सिराज के नाम से विख्यात हो गया, तो पूर्व का सिराज भी कहा जाता है इसको। अब यहाँ पर एक और रीजनिंग का प्रश्न है जो कि हमें सॉल्व नहीं करना है। हालांकि रमेश की ऊंचाई पांच फीट दी जा रही है, तो रमेश की ऊंचाई नैनोमीटर में कितनी होती है भैया? नैनोमीटर का जो मानक होता है वो होता है टेन की पावर माइनस नाइन होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पे टेन की पावर सेवन दिया, यहाँ टेन की पावर एट दिया, यहाँ टेन की पावर नाइन दिया, लेकिन नाइन नहीं होता दोस्तों, माइनस के नाइन होता है, इसलिए डी ऑप्शन हो जाएगा। ऐसे भी आप डायरेक्टली इसको कर सकते हो, सॉल्व करने की आवश्यकता भी आपको नहीं पड़ती। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन को देख लेते हैं। भारत विश्व में जूट का सबसे अधिक उत्पादक है, सबसे बड़ा उत्पादक है। भाई जाहिर सी बात है कि जूट का तो सबसे अधिक उत्पादन हमारे यहाँ होता है, स्पेशली पश्चिम बंगाल में होता है, क्योंकि ये नदियों के मुहाने पर सबसे अधिक इसका उत्पादन होता है। भारत का जूट उत्पादन पीली क्रांति के कारण बढ़ा है। भैया जूट उत्पादन के लिए पीली क्रांति नहीं है, पीली क्रांति तो सरसों वगैरह के लिए ना, तिलहन क्रांति में भी आ जाती है, मतलब एक तरीके से। तो यहाँ पे जूट क्रांति ये नहीं होती है। इसको अगर हम डिटेल से पढ़ते हैं कि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के 2022 के आंकड़े के अनुसार कच्चे जूट के उत्पादन में विश्व में भारत जो है सबसे बड़ा देश है। दूसरे नंबर पे बांग्लादेश आता है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय agriculture statistics at a glance 2022 के अनुसार यह कहा गया कि 2020 में भारत का जूट उत्पादन में दूसरा स्थान था, जबकि बांग्लादेश का पहला था, लेकिन 2020 में था। 2022 में हमारा क्या हो गया, पहला स्थान हो गया और दूसरे नंबर पे कौन आ गया, बांग्लादेश आ गया। तो कह सकते हो कि पहली और दूसरी पोजीशन के बीच में जो लड़ाई होती है वो बांग्लादेश और भारत के बीच में ही होती रहती है। तो पीली क्रांति जिसे हम येलो क्रांति कहते हैं, इसका संबंध तिलहन उत्पादन से होता है, सरसों वगैरह से होता है। अब यहाँ पे नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कि कौन गुप्तकालीन प्रशासनिक विभाजन का सही अनुक्रम है। जैसे गुप्तकालीन जो शासक होते थे, चंद्रगुप्त होते थे, फिर समुद्रगुप्त होते थे, चंद्रगुप्त द्वितीय होते थे, ठीक है, श्रीगुप्त होते थे, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त। तो इनके समय में क्या होता था, पूरे भारत को विभाजित किया गया था। जैसे आज भारत का विभाजन कैसा होता है, राष्ट्र स्तर पे हम भारत की बात करते हैं, उसके नीचे अगर हम बात करेंगे तो भारत के बाद हमारे प्रांत होते हैं जिसे हम राज्य कहते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर और मध्य प्रदेश, ऐसे करके। फिर उन राज्यों में अलग अलग जिले होते हैं, जैसे हमारे उत्तर प्रदेश पचहत्तर जिले हैं। फिर उन जिलों के अंतर्गत भी क्या होती है, न्याय स्थानीय निकाय होता है, जिसमें हम लोग स्थानीय निकायों में ग्राम पंचायत को अलग करते हैं, ग्राम प्रधानी को अलग करते हैं, ग्राम सभा अलग करते हैं। तो एकदम ग्राउंड लेवल तक जाकर शासन किया जाता है। ठीक उसी प्रकार से गुप्त काल में भी ऐसा होता था। जैसे आप देखोगे कि सबसे पहले आप भुक्ति देखोगे, फिर विषय, फिर वीथी, फिर ग्राम। यानी कि भुक्ति क्या हो गया, एक तरीके से बड़ी संरचना हो गई और भुक्ति को तोड़ा गया था। भुक्ति बड़ी संरचना का मतलब हो गया, सीधी सीधी बात कहें तो प्रांत कहते थे। और प्रांतों को, जिसे हम लोग यहाँ पे भुक्ति कह सकते हैं उनकी भाषा में, तो प्रांतों को विषय में तोड़ा गया था। विषय क्या होते हैं दोस्तों, जिले कहलाते हैं और इसके मालिक को विषयपति या जिलेदार भी कहते थे। फिर इसके बाद वीथी आता था, जो कि ग्राम पंचायत की तरह समझ सकते हो, मतलब ब्लॉक के स्तर पे। फिर उसके बाद सबसे नीचे ग्राम आ जाता था। तो इस तरीके से होता था। ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ लिख रहा है ना कि सबसे ऊपर राष्ट्र होता था, यानी कि एक देश, उसके बाद देश के बाद भुक्ति हो गया, फिर यहाँ पे विषय हो गया, फिर यहाँ पे वीथी हो गया, फिर यहाँ पे ग्राम। इसके मुखिया को राष्ट्र यानी भारत का जो सर्वोच्च सम्राट होता था, फिर उसके बाद देश या भुक्ति को उपरिक कह दिया जाता था, विषय को विषयपति, वीथी को अनुलायन या वीथी मतर, और ग्राम को ग्रामिक या अष्टकुलाधिकारी। तो समय तक ग्रामिक ज्यादातर पूछा जाता है। तो ये गुप्त काल की संरचना होती थी।
आगे देखते हैं यहाँ पे अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने कुछ चुने हुए लोगों द्वारा सीमित सत्याग्रह का आह्वान किया था। 1949 40 का मतलब हो गया जब उन्होंने व्यक्तिगत सत्याग्रह को शुरू किया था। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह को प्रारंभिक अवस्था में जन आंदोलन के रूप में नहीं जाना जाता था, एक सीमित सत्याग्रह के रूप में ही जानते थे, जिसमें आपके फर्स्ट नंबर पे देखने को मिलेंगे विनोबा भावे जी, सेकंड नंबर पे आपको देखने को मिलेंगे जवाहरलाल नेहरू जी और थर्ड नंबर पे आपको देखने को मिलेंगे ब्रह्मदत्त जी। ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि तीसरे सत्याग्रही कौन थे, तो ब्रह्मदत्त जी थे। तो पहला स्टेटमेंट आपने पढ़ा। दूसरा है, यह सत्याग्रह इसलिए सीमित रखा गया ताकि ब्रिटेन के युद्ध प्रयासों को ठेस पहुंचे, ब्रिटेन के युद्ध प्रयासों को ठेस पहुंचे। तो यहाँ पे अगर आप व्याख्या देखोगे तो भैया पहला तो सही है, लेकिन आर वाले का क्या मतलब है, ये कैसे जो है कि युद्ध प्रयासों को ठेस पहुंचा सकते थे अगर आप सीमित स्तर पे कर रहे हो तो, ठीक है। तो अब जरा व्याख्या इसकी पढ़ते हैं। अगस्त प्रस्ताव जो कि लॉर्ड लिनलिथगो के लाया, द्वारा लाया गया था 1940 में, इस प्रस्ताव को पूर्णतः अस्वीकार करने के बाद 17 अक्टूबर 1940 को गांधी जी ने कुछ चुनिंदा व्यक्तियों द्वारा सीमित सत्याग्रह, जिसको हम लोग व्यक्तिगत सत्याग्रह का आह्वान किया गया। व्यक्तिगत का मतलब हो गया कि जो व्यक्ति चाहता है अपने स्तर से सत्याग्रह का पालन करना, उसके लिए कहा गया है, अर्थात पर्सनल लेवल पर, कोई पब्लिक या मास आंदोलन इसको नहीं बनाना था। सत्याग्रह को सीमित रखा गया ताकि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत में बड़े पैमाने पर उथल-पुथल के कारण ब्रिटेन को शर्मिंदा न होना पड़े, और इस वजह से डी वाला ऑप्शन यहाँ पे, अ, सही होगा, क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट गलत है और पहला वाला सही है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे क्या है, प्रश्न के अंग्रेजी भाग के शब्द में एम्बेरस का अर्थ आलिंगन या अपनाना होने के कारण आर सही माना जा सकता है, क्योंकि सी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एम्बेरसमेंट की बात यहाँ पे की जा रही है। गुर्दे की पथरी, जो आपके किडनी, गुर्दा किसे कहते हैं, किडनी कहते हैं, तो किडनी में जो पथरी होती है वो किसके कारण बनती है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये तो, अ, ऑक्सलेट के कारण बनती है। तो ऑक्सलेट का जो क्रिस्टलीकरण हो जाता है ना, जो ठोस पत्थर के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं, उसी को कहा जाता है। तो वृक्क या गुर्दे की पेल्विस में खनिज लवण कैल्शियम ऑक्सलेट में क्रिस्ट, क्रिस्टल एक पिंड के रूप में एकत्र हो जाते हैं, जिससे मूत्र के रास्ते में रुकावट आती है और कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण ही गुर्दे में पथरी या अंशमरी स्टोन बनती है। आगे बात करते हैं यहाँ पे निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अब इसको भी देखो, ये भी उत्तर प्रदेश में संस्थानों को पूछा जा रहा है। अगर आप देखो कि केंद्रीय बकरी अनुसंधान मखदूम में है, मखदूम कहाँ पे पड़ता है, मथुरा के अंतर्गत आता है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी के अंतर्गत आएगा। राष्ट्रीय कृषि उपयोगी सूक्ष्म जीव ब्यूरो मऊ में आता है, लेकिन भारतीय कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये वाराणसी में नहीं आता है, बल्कि ये आपके मेरठ में आता है। वाराणसी में आता है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान। अब यहाँ पर आगे देख लेते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट देखिए आपका प्रश्न क्या है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिभागी देश प्रतिभागी मुखिया सही सुमेलित नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया कि जो 2023 से संबंधित आपका पूछा जा रहा है उसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। जैसे अगर आप देखोगे कि जी ट्वेंटी में जो समिट में शामिल हुए थे लोग, क्या ब्राजील से जोको विडोडो थे? नहीं, जोको विडोडो राष्ट्रपति थे इंडोनेशिया के, न कि ब्राजील के। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से जो शामिल हुए थे एंथोनी एल्बनीज हुए थे, कनाडा से जस्टिन ट्रूडो हुए थे, अर्जेंटीना से अल्बर्टो फर्नांडीज हुए थे। तो ब्राजील से कौन हुआ था भैया? ब्राजील से हुए थे जिसे हम कहते हैं Luiz Inacio Lula da Silva, और इन्हीं के पास अध्यक्षता गई थी। अध्यक्षता किसके पास गई थी? फिर इन्हीं के पास गई थी, जबकि इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो साहब हैं। तो भारत में 9 से 10 सितंबर 2023 के मध्य जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ। तो आपने क्वेश्चन को देखा, जरा क्वेश्चन के पैटर्न को नोटिस किया कि भारत के लिए जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन बहुत ही महत्वपूर्ण है वहां से प्रश्न पूछा गया है। जैसे एससीओ एक बहुत ही महत्वपूर्ण है तो वहां से वाराणसी पूछ लिया गया। जी ट्वेंटी आपका बहुत महत्वपूर्ण है भारत के लिए, इवन कि भारत में पहली बार समिट हुई तो वहां से पूछा गया। इसीलिए मैंने आपको बताया कि अगला टारगेट हो सकता है एग्जामिनर्स का ब्रिक्स के बारे में पूछने का। तो ब्रिक्स को जरा अच्छे से तैयार करना कि उसकी स्थापना कब हुई है और उसका जो न्यू डेवलपमेंट बैंक ओपन किया गया 2015 में उसकी क्या पोजीशन है, उसमें कौन अध्यक्ष है, ब्रिक्स के कौन कौन मेंबर अभी नए बन गए ना, टोटल पहले 5 मेंबर थे साउथ अफ्रीका जुड़ने के बाद, लेकिन अभी नए 5 सदस्य बने, जिसमें एक ऐसा कौन सा देश है, अर्जेंटीना ही ऐसा है जिसने अपनी सदस्यता को रिजेक्ट कर दिया कि हमें इसकी सदस्यता नहीं चाहिए। तो ये 5-6 पॉइंट है जो अच्छे से डिटेल कर लेना आप लोग। यही चीज होती है कि आपको जहां पे समझना पड़ता है कि पीवाईक्यूज हमें क्या सीखने को दे रहा है। अब जैसे चंद्रयान 3 मिशन में चंद्र लैंडिंग स्थल के आसपास जो चंद्रभूमि और चट्टानों के तात्विक संयोजन में जैसे मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिका, कैल्शियम और ये आपके पोटास, ठीक है, लोहा वगैरह, इन सबको ज्ञात करने के लिए कौन सा पेलोड का प्रयोग किया गया, तो ये हो जाएगा आपका ए पी एक्स एस। अर्थात कि चंद्रयान 3 रोवर में संलग्न अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर का उद्देश्य चंद्रमा पर लैंडिंग स्थल के आसपास की मृदा और चट्टानों का पता लगाना था, तो ये इसका उद्देश्य हो गया। एग मार्क की बात करेंगे तो एग मार्क का मतलब ही होता है, यहाँ पे इंग्लिश में अगर आप देखोगे तो ए जी फॉर हो गया एग्रीकल्चर मार्केटिंग। तो इसीलिए ये उनके लिए होता है कि भाई एग मार्क कृषि उत्पादों की गुणवत्ता का सूचक है। पीसीएस क्या करता है, यूपीपीसीएस बस डायरेक्ट इसको पूछ लेता है, लेकिन समीक्षा अधिकारी ने क्या किया, एक स्टेप और आगे बढ़ा कि एग मार्क का प्रमाणन पत्र जो होता है ये भारतीय खाद्य निगम के द्वारा जारी किया जाता है क्या, यानी कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है। तो यहाँ पर भी हम देख लेते हैं, पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जो प्रमाणन होते हैं ये सामान्यतः आपका भारत सरकार के विपणन और निरीक्षण निदेशालय के द्वारा जारी किया जाता है। एक मार्क का उपयोग कृषि उत्पाद अधिनियम 1937 द्वारा लागू किया गया, जिसे 1986 में अपडेट किया गया। तो दो मार्क होते हैं, जैसे एक होता है इको मार्क, ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना, एक होता है आपका इको मार्क। तो इको मार्क को कभी इकोनॉमी मत समझ लेना, इको मतलब होता है इकोलॉजी, यानी पर्यावरण से मैत्रीपूर्ण व्यवहार करने वाले वस्तुओं को इको मार्क मिलता है। लेकिन दूसरा आपसे जो पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है एग मार्क। एग मार्क का मतलब क्या होता है? एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, जो कृषि से संबंधित प्रोडक्ट होते हैं उनकी उत्पादकता पे बात की जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, चीनी उद्योग प्रारंभ में उत्तर प्रदेश में स्थित था। गन्ने की कम उपज, कम पेराई सत्र, उद्योगों की असंतोषजनक अवस्थापना ने चीनी उत्पादन में समस्याएं जनित की हैं। तो बिल्कुल दोनों ही बातें सही हैं और इसी वजह से इसका जो, अ, शिफ्टिंग हो रही है वो साउथ इंडिया की तरफ ज्यादा हो रही है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, एक तो पेराई का जो सत्र होता है, गन्ने से जूस निकालने का जो पीरियड होता है वो करीब 8 से 9 महीने चलता है, नवंबर से लेकर लगभग लगभग सितंबर तक चलता है आराम से, और गन्ने की वहां पे उपज भी ज्यादा हो रही है धीरे धीरे, तो इन वजहों से अब ये साउथ इंडिया में शिफ्ट कर रहा है। हालांकि दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे अगर आप पढ़ोगे स्टेटमेंट वाइज कि चीनी उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है, लेकिन अब जो है कि दूसरा नहीं है दोस्तों, अब हमारा पहला स्थान हो चुका है चीनी उत्पादन में भी। चीनी उद्योग प्रारंभ में उत्तर प्रदेश के साथ साथ बिहार में भी स्थित था। चीनी की जो पहली मिल थी वो 1903 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले के प्रतापपुर में स्थापित की गई थी, लेकिन ये सफल थी। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले बिहार में ही ओपन की गई थी चीनी मिल, लेकिन बिहार में जो ओपन की गई थी चीनी मिल वो असफल हो गई थी दोस्तों। क्या हो गई थी? असफल हो गई थी। इसीलिए 1903 वाली जो देवरिया प्रतापपुर में ओपन की गई थी वो सफल मानी जाती है। तो यही वजह थी कि सबसे पहले भारत में उत्तर प्रदेश में ओपन की गई थी। लेकिन धीरे-धीरे आप देखोगे उत्तर प्रदेश के साथ महाराष्ट्र, कर्नाटक आदि की तुलना में गन्ने की उपज कम हो रही थी और अधिक कीमतें, कम पेराई क्षेत्र, इन सभी वजहों से चीनी उत्पादन में समस्याएं आ रही थी और दक्षिण भारत की तरफ शिफ्ट कर रहा था ये पूरा का पूरा उत्पादन। नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन की देखते हैं, राष्ट्रीय पुस्तक मेला की बात करें तो देखो ये भी करंट अफेयर से लेटेस्ट आपका प्रश्न है, क्योंकि फरवरी में आपका पेपर हो रहा है और 3 महीने पुराना करंट पूछ रहा है कि यह 22 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर 2023 तक लखनऊ में आयोजित किया गया और इसका आयोजन भारत सरकार के द्वारा किया गया। तो ध्यान देना कि क्या ये जो नेशनल बुक फेयर है, क्या ये कभी लखनऊ में लगा था या नहीं, तो आपको बताना कि हाँ सर लखनऊ में लगा था, लेकिन इसका आयोजन केटी फाउंडेशन और फो-, अ, फोर्स वन बुक्स के द्वारा किया गया। हालांकि नेशनल बुक फेयर कभी-कभी दिल्ली में भी लगता है, प्रगति मैदान में भी। अब आ जाओ आगे प्रश्न देखते हैं, स्विमिंग पूल के वास्तविक गहराई से कम गहरा प्रतीत होने का कारण क्या है? जबकि स्विमिंग पूल अगर मान लो 11 फीट गहरा है, लेकिन देखने से ऐसा लगेगा कि मुश्किल से 5-6 फीट गहरा है। अगर आप स्विमिंग पूल के पानी को देखोगे और अंदर की जो सतह होती है आपको लगेगा कि बहुत ऊपर उठी हुई है, यानी 5 ही 6 फीट की गहराई है, उससे ज्यादा नहीं है, जबकि वो होती 10-10 11 फीट होती है। तो ऐसा होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण, रिफ्लेक्शन के कारण। ये क्या होता है? ये एक प्राकृतिक घटना होती है जिसमें प्रकाश किरण एक माध्यम से होते हुए जब दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मूल पथ से विचलित हो जाती है और अपवर्तन के कारण ही एक स्विमिंग पूल वास्तव में जितना गहरा होता है उससे कम गहरा प्रतीत हो सकता है।
एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अगर मान लो एक गिलास है और उसमें पानी मैंने भर रखा है और उस पानी में अगर मैं एक कॉइन डाल देता हूँ सिक्के को, तो ऐसा लगेगा कि सिक्का ऊपर उठा हुआ है, बहुत नजदीक है हमारे। तो ये रिफ्रैक्शन की वजह से होता है, अपवर्तन की वजह से। अगला प्रश्न है आपका, यहां पर देखते हैं, बंद शीशे की खिड़कियों और दरवाजे वाली कार में यात्रा करते समय व्यक्ति आकाशीय बिजली के आघात से सुरक्षित रहते हैं। फिर पूछ रहा है एक बंद कार अंदर से खाली चालक की तरह व्यवहार करती है, अतः आवेश कार के अंदर प्रवेश नहीं कर पाता। तो साइंस में आप एक चीज देख रहे हो, नोटिस कर रहे हो, फिजिक्स के दो प्रश्न आपने पढ़ लिए और दोनों ही आपके अप्लाइड प्रश्न हैं। अगर आपको अपवर्तन की थियरी पता होगी, अपवर्तन के सिद्धांत पता होंगे, तो आप उसे आराम से इसको अप्लाई कर सकते थे। ठीक यहाँ पर भी तड़ित चालक के बारे में पूछा जा रहा है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा कि पहला गलत है, दूसरा सही है। क्यों? क्योंकि अगर हम देखें कार मूल रूप से एक धातु आवरण है और इसे इलेक्ट्रोस्टैटिक सिद्धांत के अनुसार धातु के आवरण के अंदर कोई विद्युत क्षेत्र उपस्थित नहीं हो सकता, इसलिए आकाशीय बिजली गिरने की स्थिति में वह केवल कार के धातु भागों से होकर गुजरेगी और अंदर स्थित व्यक्ति से नहीं टकराएगी। इस स्थिति में कार के अंदर स्थित व्यक्ति तभी सुरक्षित रहेंगे जब कार की खिड़कियां और दरवाजे पूरी तरह से बंद हो, यात्री कार के किसी भी धातु वाले हिस्से को न छू रहा हो, नहीं तो उसको करंट लग जाएगा, क्योंकि धातु वाले पे तो बिजली गिरेगी लेकिन उसको अंदर नहीं आ पाएगी। आगे देखते हैं, ये भी देखो डायरेक्ट प्रश्न है, हेड आ, मतलब कि मुख्यालय की बात करें, भारत में बोर्ड मुख्यालय कौन सा सुमेलित नहीं है। आप देखो मसाला बोर्ड आपका कोची में है, ठीक है, कॉफी बोर्ड आपका हैदराबाद में नहीं है दोस्तों, कॉफी बोर्ड आपका मिलेगा बंगलुरु में। कहाँ पे मिलेगा? बंगलुरु में मिलेगा, कर्नाटक में। फिर चाय बोर्ड आपका कोलकाता, रबर बोर्ड आपका कोट्टयम, कोट्टयम कहाँ पे? केरल में। तो यहाँ पे देख सकते हो मसाला बोर्ड का मुख्यालय कोची केरल में हो गया, कॉफी बोर्ड का मुख्यालय बंगलुरु कर्नाटक में, भारतीय चाय बोर्ड जिसका मुख्यालय कोलकाता पश्चिम बंगाल में है, यह वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के नियंत्रण में आता है, और भारतीय रबर बोर्ड का मुख्यालय कोट्टयम जो कि केरल में स्थित है। तो ये वाला आपका गलत हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी के संदर्भ में, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी और यह वाराणसी में स्थित है। तो देखो जितने भी उत्तर प्रदेश की जो ना, नाटक अकादमी है, क्या ये वाराणसी में स्थित है? तो नहीं मेरे भाई, ये लखनऊ में स्थित है। और इसकी स्थापना भी देखो यहाँ लिखा है उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी लखनऊ में स्थित है, न कि वाराणसी में। इसकी स्थापना 13 नवंबर उन्नीस को हुई थी। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो गए। अब यहाँ पे लोकल रीजनल लेवल पे जो कला है उसके बारे में पूछ रहा है। जैसे आपने सुना होगा मधुबनी कला, जो बिहार की क्षेत्रीय कला है और जिसको जीआई टैग भी प्रदान है। तो मधुबनी कला आपकी कहाँ पे हो जाएगी? बिहार। आप इससे मिलान कर सकते हो। अगर आगे देखें लेपाक्षी की बात करें तो लेपाक्षी आपके आंध्र प्रदेश में स्थित है। पट्टचित्र की बात करेंगे तो ओडिशा में हो जाएगी। और वर्ली, वर्ली बहुत फेमस है, महाराष्ट्र की ही वर्ली है। तो यहाँ पे आप कम से कम दो तो याद रखो मेरे दोस्त, मधुबनी याद होनी चाहिए बिहार की हो गई, वर्ली याद होनी चाहिए महाराष्ट्र की हो गई, और लेपाक्षी याद होनी चाहिए आपकी साउथ की आंध्र प्रदेश की हो जाएगी। अगर ये तीन भी याद है तो आपका काम आसानी से बन जाएगा। अब अगला प्रश्न यहाँ पे परसेंटेज का है कि एक धनराशि सात प्रतिशत सालाना ब्याज की दर से पांच वर्ष में पांच सौ चालीस रुपए हो जाती है, तो यही धनराशि 9% सालाना साधारण ब्याज, ब्याज की दर से 3 वर्ष में कितनी हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगाना पड़ेगा कि मूल जो धनराशि यानी कि प्रिंसिपल जिसको हम लोग कहते हैं, प्रिंसिपल राशि क्या है। भाई आपको 7% का इंटरेस्ट रेट दे दिया, टाइम दे दिया कि 5 वर्ष का है, और आपका जो इंटरेस्ट है जिसे हम लोग कहते हैं एसआई, सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज, वो कितना है 540 रुपए। तो जब ये सारी चीजें दी हुई हैं तो यहाँ पे फॉर्मूले में फिट करो और आराम से निकाल सकते हो। और जब प्रिंसिपल राशि आ जाएगी तो उसी को 9% 3 वर्ष की ब्याज पे आपको निकाल देना है। तो ये प्रश्न है इसका। अब यहाँ पे देखिए ये भी पूछा गया था तेल शोधन कारखाने, और ये भी हमारे शॉर्ट नोट्स में लिस्टिंग के तरीके से मैंने बना रखा था। बरौनी की बात करेंगे तो बरौनी आपको कहाँ देखने को मिलेगा, बिहार में देखने को मिलेगा। फिर आपको बीना कहाँ देखने को मिलेगा, कोयली कहाँ देखने को मिलेगा, देखो बीना मिलेगा आपको मध्य प्रदेश में, कोयली मिलेगा आपको गुजरात में, और बोगाई गांव मिलेगा आपको असम में मिलेगा। एक होता है कहल गांव, कहल गांव आपको कहाँ देखने को मिलेगा दोस्तों, जो कहल गांव होता है वो आपको बिहार में देखने को मिल जाएगा, लेकिन जब बोगाई गांव पूछा जाएगा तो असम में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 28 को देख लेते हैं। मिरात ए सिकंदरी पुस्तक के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। तो यहां अगर आप देखोगे कि इसमें गुजरात के सुल्तान महमूद बेगड़ा के राज्य की सुख समृद्धि का वर्णन किया गया है, सही है, और इसमें व्यापारिक मार्गों की सुरक्षा का उचित प्रबंधन का वर्णन भी किया गया है, तो यह भी सही है। तो इसलिए डी ऑप्शन से हो जाएगा 1 और 2 दोनों ही यहाँ पर सही हो जाएंगे। अगर हम बात करें, फिलहाल तो यहाँ पे दोनों ही बातें लिख दी गई हैं और कुछ नहीं। गाजा पट्टी के संदर्भ में यह भी क्या है, वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित है। गाजा पट्टी के बारे में बात करें तो क्या इसकी सीमा मिस्र से लगती है और इसकी सीमा इजराइल से लगती है? तो भैया देखो इजराइल के अंतर्गत ही गाजा पट्टी आता है, लेकिन इजराइल से तो लगेगा। अब बात आती क्या ये मिस्र से भी लगती है, तो मैंने वर्ल्ड ज्योग्राफी आपको पढ़ा रखा है इस समय, तो वहां जाके देखोगे तो वहां पे मैंने बताया कि इजराइल से कौन-कौन सी बाउंड्री आपको टच करती है, जैसे लेबनान हो गया, जॉर्डन हो गया, मिस्र हो गया, तो ये सभी कंट्री जो है कि बाउंड्री शेयर करती हैं, तो इसीलिए डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। गाजा पट्टी पर 2007 से हमास का शासन है। यह मध्य पूर्व में मिस्र एवं इजराइल के बीच भूमध्य सागर की सीमा से लगा हुआ है और एक पतली सी पट्टी होती है, जैसे मान लो कि कुछ इस तरीके से, जैसे ये इजराइल का क्षेत्र है ऐसे करके, तो यहाँ पे जो है कि ये गाजा पट्टी का क्षेत्र आता है। अब आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के संदर्भ में बात करते हैं। तो देखो सेम स्टेटमेंट, देखो यही बिल्कुल सेम स्टेटमेंट आपसे पूछा जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 का बजट का आकार सात, सात लाख साठ हजार करोड़ रुपए है और राजकोषीय घाटा चौरासी हजार आठ सौ तिरासी पॉइंट सोलह करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। तो यहाँ पे देखो दूसरा तो सही है, पहला गलत है, क्योंकि 2023-24 के लिए जो बजट था वो छिहत्तर हजार मतलब कि सात लाख साठ हजार करोड़ का था।
सॉरी इतना नहीं था, बल्कि छह लाख नब्बे हजार दो सौ बयालीस point two three four three crore रुपए का था। और इस बार का कितना है, सेवन थ्री सिक्स, याद आया कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने आपको पढ़ाया भी है यूपी बजट में, और कितना धनराशि में राजकोषीय घाटा और कितना प्रतिशत में राजकोषीय घाटा है, ये दोनों ही चीजें मैंने आपको कवर कर रखी है, क्योंकि RO-ARO में ये प्रश्न ऐसा पूछा हुआ है तो हो सकता है संभावना कि इस बार भी आपसे ऐसे प्रश्न पूछेगा। अब यहाँ पे अनुक्रम में अगला कौन भिन्न है ये आपको सेट करना है, ये रीजनिंग का प्रश्न हो जाएगा क्योंकि हम लोग रीजनिंग नहीं कर रहे हैं अभी, पहले जीएस के पैटर्न को समझ रहे हैं। क्या पैटर्न है अगला, साइमन कमीशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसने दो बार भारत में दौरा किया था। आपने केवल और केवल एक बार पढ़ा होगा दोस्तों कि हाँ भारत में इसकी नियुक्ति होती है 1927 में, ये 1919 के अधिनियम के लिए आता है और 1928 में ये भारत आ भी जाता है और यहाँ पे आके जो है कि अपना जो भी इसको प्रोविजन देने थे, जो भी इसने सिफारिश वगैरह की, वो अपना कर लिया। लेकिन दूसरी बार का नहीं पता होगा आपको, लेकिन एग्जाम में क्या रखा गया, दूसरी बार भी बता दिया, दो बार, और मैक्सिमम स्टूडेंट का ये प्रश्न गलत हो गया था। आगे इसका दूसरा दौरा 11 अक्टूबर 1929 से लेकर 13 अप्रैल 1930 तक था। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट तो सही हो जाएगा कि हाँ इसने दो बार भारत का दौरा किया, लेकिन अगर आप देखोगे पहली बार तो 2 फरवरी से 31 मार्च 1928 को आया था, जब इसको 1919 के अधिनियम का रिव्यू करना था। लेकिन दूसरी बार जब ये आता है तो 11 अक्टूबर 1928 से 13 अप्रैल 1929 तक ही था, उसी दौरान था, 1928 में ही दूसरी बार इसने दौरा किया था। एग्जाम में क्या दिया गया था, 1929 से 1930, जबकि रियल क्या था, 1928 से 1929 तक इसने दूसरा दौरा किया था। इसरो के द्वारा लॉन्च किए गए मंगलयान के संदर्भ में, अब देखो चंद्रयान जो थर्ड था वो तो बहुत चर्चा में था ही था, इन्होंने उठा के मंगलयान को भी पूछ लिया, जो कि 5-6 साल पुराना प्रश्न हो गया, 2013-14 की कहानी है। इसे मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है। इस पे आपने एक मूवी देखी होगी, अक्षय कुमार विद्या बालन की मॉम मूवी एक आई थी, ठीक है, मार्स ऑर्बिटर मिशन इसी का नाम था, और इसे नवंबर 2013 में लॉन्च किया गया था। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएंगे। हालांकि ये सितंबर 2014 में ये मंगल की सतह पर पहुंचा था एक तरीके से। तो यहाँ अगर आप देखोगे भारत में मंगलयान को मार्स ऑर्बिटर मिशन यानी मॉम के नाम से भी जाना जाता है। इस मिशन को P S L V C twenty five द्वारा 5 नवंबर 2013 को प्रक्षेपित किया गया। यह भारत का पहला अंतर्ग्रही मिशन था, अर्थात कि पहली बार ऐसा मिशन था कि भारत किसी दूसरे ग्रह पे अपने मिशन को लॉन्च कर रहा था। भारत ऐसा पहला राष्ट्र था जिसने अपने पहले ही प्रयास में 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्षा में प्रवेश कर लिया था। तो ये भारत के लिए पहली उपलब्धि भी हो गई थी। अब आ जाते हैं दूसरी बात देखते हैं, प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे मिनीमाता रोग का कारण क्या है? तो मिनीमाता आपके मरकरी दूषित जल होता है, यानी कि जो पारा होता है उससे दूषित जल होता है।
मर मिनीमाता रोग मरकरी प्रदूषित जल के कारण होता है। इसकी सर्वाधिक प्रभाव केंद्रीय तंत्रिका पर तंत्र पर पड़ता है। ध्यातव्य हो कि यह रोग सर्वप्रथम जापान के मिनीमाता की खाड़ी में मरकरी या पारा सम, समन्वित मछलियां खाने से हुई थी। यानी जिन मछलियों के शरीर में पारे की मात्रा अधिक थी उन मछलियों को खाने से ही ये बीमारी बढ़ गई। सामान्यतः इसमें रोग के शरीर के अंग में होठ, जीभ काम करना बंद करते हैं, साथ ही बहरापन, आंखों का धुंधला, मानसिक असंतुलन भी पैदा हो जाता है। अब यहाँ पे एक और प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, लाल मिट्टी। तो यहाँ पे अगर आप लाल मिट्टी के बारे में देखोगे तो लाल मिट्टी का जो रंग होता है वो लोहे के उच्च अनुपात के बजाय उसके व्यापक प्रसार के कारण होता है, ठीक है। और उसमें आमतौर पे नत्रजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी पाई जाती है। तो यहाँ पे दोनों ही बातें सही हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे हैं, इतना ध्यान रखना। और भारत में मैक्सिमम आपको जो मृदा मिलेगी, चाहे वो लाल मृदा हो, लेटराइट मृदा हो, जलोढ़क मृदा हो, मैक्सिमम मृदाओं में आपको नत्रजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी देखने को मिलेगी। बस एक आपको जलोढ़क मृदा को याद रखना है, क्योंकि जलोढ़ मृदा क्या होती है, अवसादी चट्टानों से बनती है और अवसादी चट्टानों में फास्फोरस क्या होती है, मतलब कि उसके भंडार पाए जाते हैं। और जैसी अवसादी चट्टानों का निक्षेपण होता है तो वहां से भंडार उसके निकलते हैं, रिलीज होते हैं। आगे प्रश्न को देख लेते हैं। यहाँ पे लॉर्ड कर्जन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अंग्रेजी साम्राज्य को ग्रेनाइट की चट्टान पर स्थापित करना, कलकत्ता निगम अधिनियम की घोषणा करना। तो यहाँ पे केवल दूसरा सही होगा, पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि कलकत्ता निगम अधिनियम 1899 की घोषणा लॉर्ड कर्जन के समय हुई थी और कर्जन ने कहा था कि मेरे लिए संदेश ग्रेनाइट में उकेरा गया है या कयामत की चट्टान से उकेरा गया है, हमारा काम धार्मिक है और कायम रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया। आगे चलते हैं, भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में बात करेंगे। वे प्रधानमंत्री की मर्जी तक अपने पद पर बने रहते हैं, तो नहीं भैया, प्रधानमंत्री नहीं होते यहाँ पे, यहाँ राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वो पद धारण करते हैं। तो पहला गलत। वे संसद सदस्य के विशेषाधिकार के हकदार नहीं है, तो भैया ये बात तो सही है, जब वो संसद का सदस्य ही नहीं है तो विशेषाधिकार कैसे मिल सकता है? हालांकि वो संसद में बैठ सकता है, अपनी बातों को रख सकता है, लेकिन वो मतदान नहीं कर सकता। तो मतदान करने न करने का मतलब ही हो गया कि वो संसद का सदस्य नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि कौन सा स्टेटमेंट सही हो जाएगा, ए वाला दे रहा है, ठीक है। ए का मतलब हो गया दूसरा तो सही है, पहला गलत होगा। और पहला क्यों गलत है? क्योंकि प्रधानमंत्री नहीं बल्कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। हालांकि ये पीडीएफ मैं आपको पोस्ट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, आप उसे ज्वाइन कर लो, वहां पर ये पीडीएफ भी आप इजी निकाल सकते हो। आगे देखते हैं, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आयुर्वेद महोत्सव 2023 झांसी में आयोजित किया गया था। ताज महोत्सव 2023 प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे पहला तो सही है, लेकिन ताज महोत्सव के नाम से आपको पता हो जाना चाहिए भैया ये तो आगरा में आयोजित किया गया था। अच्छा, उसी दौरान क्या था ना कि राष्ट्रीय महोत्सव भी, राष्ट्रीय आयुर्वेद महोत्सव का भी आयोजन किया गया था जो केरल में हो रहा था, लेकिन ये आयुर्वेद महोत्सव पूछा गया था केवल लखनऊ का।
तो ये हो गया, अ, मतलब उत्तर प्रदेश का। तो आयुर्वेद महोत्सव 2023 का आयोजन झांसी में किया गया और ताज महोत्सव 2023 आगरा के शिल्पग्राम में आयोजित किया गया था। तो ये आगरा में ही आयोजित हुआ था। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पे कुछ चार प्रमुख जो है कि हस्तियां हैं जिनके मृत्यु होने या निधन होने के मंथ वाइज जो है कि ये प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पे देखो कि प्रख्यात सांख्यिकीविद सी आर राव का निधन हुआ, रुद्र वीणा वादक उस्ताद अली जकीर हुस-, जकीर है-, जकी हैदर का निधन हुआ, भारत में सार्वजनिक शौचालयों के जनक बिंदेश्वरी पाठक जी का निधन हुआ और भारत की हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन जी का निधन हुआ। तो ये क्रोनोलॉजी के साथ इससे प्रश्न को पूछा गया था, तो इसीलिए आपको ये प्रश्न लगाना था। अगर आप यहाँ से पढ़ोगे कि सबसे पहले किसका हुआ, तो भारत में सार्वजनिक शौचालयों के जो जनक है बिंदेश्वरी पाठक जी, जो कि बिहार से संबंधित थे, इनका निधन 15 अगस्त 2023 को हुआ, अगस्त में हुआ। फिर उसके बाद वे सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक भी थे। प्रसिद्ध गणितज्ञ और सांख्यिकीविद सी आर राव जी का निधन 22 अगस्त 2023 को हुआ। फिर रुद्र वीणा वादक उस्ताद अली जकी हैदर का निधन 8 सितंबर 2023 को हुआ और भारत की हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन जी का निधन 28 सितंबर 2023 को हुआ था। 9 फरवरी 2024 को एम एस स्वामीनाथन जी को मरणोपरांत भारत रत्न से भी सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई थी। अब आगे हम बात करेंगे उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 की बात करेंगे। तो अब देखो, इस प्रश्न को हमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 की बात हो रही है, जबकि मैंने इस बार आपको सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार 2022 को मैंने पढ़ा दिया है। कहाँ पे मिलेगा ये आपको? ये मिलेगा आपको आई दृष्टि, जो current affairs hand written short notes है, जो अभी मैगजीन आई थी ईयरली, उसके हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स हैं ये। और मैंने उसमें अपडेट भी किया था कि सितंबर तक उसमें सारा अपडेट है। अलग से एक वीडियो बनाई थी कि अक्टूबर और नवंबर की भी करंट अफेयर्स मंथ वाइज आएगी इनकी, और मैं आपको अपडेट करके प्रोवाइड करा दूंगा। अपडेट उसकी टेलीग्राम चैनल पे आएगी, तो वहां से उसकी क्लासेस और पीडीएफ को आप आराम से इजीली परचेस कर सकें। क्लासेस आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। तो इस तरीके के प्रश्न आपको वहां से भी कवर करने हैं। तो आपने देख लिया करंट अफेयर्स के प्रश्न का लेवल क्या हो रहा है। ईजी प्रश्न नहीं आ रहे, हार्ड आ रहे हैं। भारत में वन्यजीव वन्य जीवों के संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 केवल जंगली जानवरों की सुरक्षा के लिए कानूनी ढांचा प्रदान करता है। तो भैया केवल जंगली जानवरों के लिए नहीं करता, बल्कि सभी के लिए करता है। कौन कौन से करेगा यह भी मैं बताऊंगा। और प्रोजेक्ट एलिफेंट का लक्ष्य केवल जंगली एशियाई हाथियों का संरक्षण करना, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे न तो पहला सही है और न ही दूसरा सही है। क्यों? क्योंकि अगर आप इसको पढ़ोगे, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 पीड़ पीड़क जंतु से भिन्न किसी बंदी या वन्य प्राणी जंगली जानवरों की सुरक्षा के लिए कानूनी ढांचा प्रदान करता है। और न केवल जंगली जानवरों को, बल्कि ऐसे जानवर जो जंगल में ही रहने चाहिए थे लेकिन उनको आपने पीड़कनाशी कर रखा है, यानी बंदी बना रखा है। जैसे उल्लू वगैरह हो गए या बहुत सारे जानवर ऐसे होते हैं जिनको जंगल में रहना चाहिए, लेकिन आपने क्या कर रखा है, उन्हें बंद कर रखा है, अपने पास रखा है, पाल के रखा है। कोई बात नहीं, आपने उसे पेट बना रखा है, अपना पालतू बना रखा है, लेकिन उसकी जो आज़ादी वो जंगल में है दोस्तों, तो उसे छोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए वो उनके लिए भी काम करता है। साथ ही साथ प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू किया गया और जिसका लक्ष्य जंगली और बंदी हाथियों का भी संरक्षण प्रदान करना है।
जो आपने घरों पे बांध रखे हैं हाथी, उनके लिए भी ऐसा प्रोविजन है। अब यहाँ पर हम देखते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। हिमालय के उत्तरी ढलानों पर दक्षिणी ढलानों की तुलना में अधिक घना वनस्पति आवरण है और हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर उत्तरी ढलानों की तुलना में अधिक वर्षा होती है। तो भाई अगर हिमालय का जो उत्तरी और दक्षिणी ढलान का मतलब हो गया कि ये आपका जो ईस्टर्न पार्ट होता है और ये आपका जो वेस्टर्न पार्ट होता है, वेस्टर्न पार्ट में सामान्यतः आपको जम्मू कश्मीर देखने को मिलेगा, लद्दाख देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन जो ईस्टर्न पार्ट होता है वहां पे जितने भी नॉर्थ ईस्ट वाले राज्य हैं वो सारे देखने को मिलते हैं। अब प्रश्न आप सॉल्व करो, हिमालय की उत्तरी ढलानों पर दक्षिणी ढलानों की तुलना में अधिक घनी वनस्पति का आवरण है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि उत्तरी ढलान का मतलब हो गया वेस्टर्न। जम्मू कश्मीर लद्दाख में तो ग्लेशियर मिलते हैं, बर्फ के टीले मिलते हैं, वहां पे कहाँ वनस्पति भाई, वहां तो है ही नहीं, तो ये तो गलत हो गया। हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर उत्तरी ढलानों की तुलना में अधिक वर्षा होती है? बिल्कुल, आप देखो मौसिनराम में देखो, चेरापूंजी में देखो, असम में देखो, मेघालय में देखो, इन जगहों पे जम्मू कश्मीर और लद्दाख की अपेक्षा बहुत ज्यादा बारिश होती है, सदाबहारी वनस्पति पाई जाती है। तो इसीलिए आर सही है और ए वाला गलत है। तो इस तरीके से अगर आप डायग्राम बना के भी करोगे तो बहुत आसानी से आप इस चीज को कर सकते हो। तो यहां देखो ए वाला स्टेटमेंट गलत है जबकि आर सत्य है, जो मैंने आपको बताया। आगे देखते हैं, यहाँ पे यूरोप के किसी देश की राजधानी नहीं है, कौन सा एक, जैसे रीगा की बात करें, रॉटरडम की बात करें, जाग्रेब की बात करें और ज्यूरिक की बात करें, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे रीगा और ज्यूरिक ये किसी भी देश की राजधानी नहीं है। रीगा क्या है, लाटविया की राजधानी है, जो कि लाटविया आपका कोई भी यूरोप के किस मतलब सॉरी यहाँ पे जो थोड़ा सा मिस्टेक हुआ वो ये हुआ, रॉटरडम दोस्तों, रॉटरडम आपका नीदरलैंड का एक शहर है, नीदरलैंड की राजधानी जबकि एम्स्टर्डम होती है। और यहाँ पूछ रहा है कि कौन सा यूरोप के देश की राजधानी नहीं है, तो एक तो रॉटरडम नहीं है, दूसरा ज्यूरिक की बात करेंगे तो ज्यूरिक आपका स्विट्जरलैंड का एक सबसे बड़ा शहर है, जबकि स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है। तो ज्यूरिक और रॉटरडम ये किसी भी देश की राजधानी नहीं है वहां पे, बल्कि कोई ना कोई क्या है एक तरीके से शहर का नाम है। जबकि रीगा की बात करोगे तो रीगा लाटविया की राजधानी हो गई, और जाग्रेब की बात करोगे तो क्रोएशिया की राजधानी हो गई, और ये दोनों ही यूरोपीय देश हैं। अब यहाँ पे पर्वत हैं और महाद्वीप हैं, लेकिन अब इनका मिलान करने के लिए हमें नीचे के ऑप्शन को देखना पड़ेगा, तो डायरेक्ट हम लोग व्याख्या देख लेते हैं। जैसे पर्वत की बात करें तो पर्वत कहाँ पे, एंडीज की बात करेंगे, बहुत आसान प्रश्न है, ये आपको मिलेगा दक्षिण अमेरिका में। अल्ताई की बात करेंगे तो एशिया में, आल्प्स की बात करेंगे यूरोप में, और अपलेशियन की बात करेंगे तो उत्तरी अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका में मैंने आपको पढ़ाया भी है, कहाँ पे पढ़ाया है, नॉर्थ अमेरिका में जो पूर्वी वाला क्षेत्र है ना, वहां वाले क्षेत्र में, ठीक है। आगे देखते हैं, नरगिस मोहम्मदी को 2023 के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया और वह प्रेस की स्वतंत्रता के पक्ष में लड़ती थी। बिल्कुल, ये एक ईरानी महिला थी। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ए स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन वो प्रेस की स्वतंत्रता के पक्ष में नहीं लड़ती थी, बल्कि महिला के अधिकारों के लिए लड़ती थी। किसके लिए? महिला के अधिकारों के लिए। तो इसीलिए ए वाला सही होगा। यहाँ पे देखोगे कि यह पुरस्कार ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के विरुद्ध लड़ाई और सभी के लिए मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के लिए उनके लिए लड़ा जाता था ईरान में, नरगिस मोहम्मदी जी।
अगला प्रश्न है आपका 46 नंबर पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका मौलिक अधिकार पर, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, मौलिक आखिर नहीं, मौलिक अधिकार पर संविधान का भाग थ्री यूएसए के बिल ऑफ राइट्स पर आधारित है। फिर यहाँ पे संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मृत्यु का अधिकार मूलभूत अधिकार है। भारतीय संविधान एक पूर्ण संघीय संविधान है। भारतीय संविधान के अनुसार मूलभूत अधिकारों को हटाया जा सकता है। यहाँ पे पूछ रहा है गलत स्टेटमेंट, तो भैया बी वाला गलत है, सी वाला गलत है, डी वाला गलत है। कैसे? बी वाले में 21 के अंतर्गत मृत्यु का अधिकार नहीं बल्कि जीवन का अधिकार दिया गया है, तो ये भी गलत हो गया। सी वाले में है भारतीय संविधान एक पूर्ण संघीय संविधान है, नहीं भैया हमारे यहाँ पूर्ण संघीय नहीं बल्कि एकात्मकता के भी लक्षण देखने को मिलते हैं, ये भी गलत हो गया। और भारतीय संविधान के अनुसार मूलभूत अधिकारों को हटाया जा सकता है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसमें मूलभूत ढांचे का भी अधिकार दिया गया, मतलब मूलभूत ढांचे की संरचना को आप बाधित नहीं कर सकते, जो केशवानंद भारती केस में 24 अप्रैल 1973 को यह निर्णय आया था। तो इसलिए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो केवल पहला स्टेटमेंट ही केवल सही होगा, तो बी सी डी ये तीनों ही आपके रॉन्ग हो जाएंगे। तो क्यों रॉन्ग होंगे वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब क्वेश्चन नंबर 47 की बात करें तो यहाँ पे कुछ मिलान करने के लिए दिया गया है, अर्थात कुछ जो हस्ती हैं उनके बारे में, जैसे जया वर्मा सिन्हा, ये टेल्स फ्रॉम बनाना रिपब्लिक के लेखक हैं। मनोज नाथ थाईलैंड के पीएम, श्रेथा थाविसिन रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष, और मोइजू मोइद्दीन। अब देखो इनको क्या करना है, मिलान करना है, ठीक है दोस्तों, ये तो मैंने बस ऐसे पढ़ा है। तो जया वर्मा सिन्हा की बात करोगे तो ये आपको रेलवे बोर्ड की क्या मिलेंगी, पहली महिला अध्यक्ष मिलेंगी। और श्रेथा थाविसिन की बात करें तो थाईलैंड की पीएम होंगी। और मोहम्मद मोइजू की बात करें तो मालदीव के राष्ट्रपति होंगे। और मनोज नाथ ने ये पुस्तक लिखी है। तो ये आपको मिलान मैंने कर दिया। अब यहाँ पे आदिम निर्वाहक कृषि पद्धति के बारे में अगर हम बात करें तो कृषि पद्धति और यहाँ पे क्षेत्र, जैसे झूमिंग की बात करते हैं तो झूमिंग आपका कहाँ पे कहते हैं, क्या दक्षिण पूर्व एशिया में कहते हैं, मिल्पा मैक्सिको में कहते हैं, या लदांग श्रीलंका में कहते हैं। तो ये आपको मिलान करना है। तो हम डायरेक्ट यहाँ पे देख लेते हैं, वन और टू यहाँ पे सही है। तो देखो झूमिंग को दे रहा है दक्षिण पूर्व एशिया में कहते हैं, क्योंकि हमारे नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी झूमिंग कृषि कहते हैं, और साथ ही साथ मिल्पा आपके मैक्सिको में हो गया, लेकिन लदांग आपका श्रीलंका में नहीं होता। तो कहाँ होता है इसको हम देख लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे कि लदांग इंडोनेशिया में कहा जाता है दोस्तों, श्रीलंका में नहीं कहते, जबकि मिल्पा आपके मैक्सिको और मध्य अमेरिका, जो मध्य मिडिल अमेरिकी है, वहां पे भी कहा जाता है। अब यहाँ पे देखो 25 लोगों के समूह, ये आपकी रीजनिंग का प्रश्न आ गया है। बैंक के लेन देन में जो पिन डालते हो ना आप लोग, जो पिन एटीएम पिन वगैरह होता है, उसका मतलब क्या होता है, तो पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर इसको कहा जाता है, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर कहा जाता है। फिर यहाँ पे एक रीजनिंग का प्रश्न है। अब यहाँ पे राजधानी, शहर और देश की बात कर लो तो अगर आप देखोगे कंपाला, किगाली, किंशासा, खार्तूम, तो देखिए खार्तूम आपकी हो जाएगी सूडान की राजधानी, ठीक है। और इसके आगे अगर हम देखेंगे कंपाला आपकी हो जाएगी रवांडा की राजधानी, और किगाली अगर आप देखोगे तो ये हो जाएगी आपकी युगांडा की राजधानी, और साथ ही साथ किंशासा आपकी हो जाएगी कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य की राजधानी। क्या मैंने सही बताया? एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं दोस्तों। हाँ, थोड़ा सा गलत हो गया, क्या कि कंपाला जो है आपकी युगांडा की राजधानी, क्योंकि युगांडा और रवांडा में बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, तो आप लोग भी याद रखना। देखो मैंने भी कंफ्यूज कर दिया, आप लोग जरूर याद रखना। किगाली समझौता जो हुआ है वो रवांडा में हुआ है, किंशासा आपके कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में, खार्तूम आपकी सूडान में है। तो ये दोनों तो याद होनी चाहिए, बाकी कंपाला और किगाली को लेके आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है आपका फाइव आईज। संयुक्त राज्य America, Britain, Canada, Australia, New Zealand सहित पांच देशों का एक खुफिया गठबंधन है। वे स्टोन घोस्ट नामक सामूहिक गुप्त डेटाबेस के माध्यम से अपने देश के हितों के लिए खतरों के बारे में सुरक्षा जो खुफिया जानकारी होती है उसे साझा करते हैं। तो ये दोनों ही बातें सही हैं, लेकिन यहाँ पे कोई व्याख्या नहीं की जा रही है। आगे देखते हैं, पंचायती राज के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो अगर इसमें देखते हैं, पंचायत समिति और जिला परिषद प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्यों से गठित होते हैं। तो यहाँ पे आप कहोगे कि नहीं सर ये डायरेक्ट नहीं होते हैं, बल्कि पंचायत स्तर पे चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु 18 होती है। नहीं, 18 नहीं होती, 18 तो मतदान करने की होती है, चुनाव लड़ने के लिए 21 वर्ष चाहिए होती है। पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव राज्य चुनाव आयोग के पर्यवेक्षण में होता है। जी हाँ बिल्कुल, ये बात स्टेटमेंट बिल्कुल सही है आपका। आगे देखते हैं यहाँ पे निम्नलिखित प्रकार के क्षरण पर विचार करिए। ये भी मैंने डिटेल से बहुत अच्छे से अपने शॉर्ट नोट्स में तैयार किया था। तो सबसे पहले जो आपका जो क्षरण होता है वो होता है आपका स्प्लैश इरोजन, जिसको हम लोग कहते हैं बूंद की तरह होता है, अपरदन जो होता है। फिर इसके बाद आप देखोगे सीट अपरदन होता है। देन आफ्टर अगर आप देखोगे तो रेल इरोजन होता है, और सबसे बड़ा होता है आपका गली अपरदन, जो कि हमारे यूपी में सबसे अधिक करती चंबल नदी सबसे ज्यादा करती है, उनकी भारत में भी यही करती है। तो यहाँ देखोगे बौछारी क्षरण, फिर परत क्षरण, फिर नलिका, फिर अवनलिका होती है। उत्तर प्रदेश के निवेशक शिखर सम्मेलन 2023, तो ये अब आपका करंट अफेयर से प्रश्न हो गया, तो इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैंने बस आपको बता दिया किस तरीके के प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं। यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे देखोगे यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में पूछा जा रहा है, तो भाई राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग है और रॉटरडम का बंदरगाह राइन नदी के मुहाने पर ही स्थित है। तो यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट को अगर आप देखोगे तो केवल दूसरा वाला तो सही है, लेकिन राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण नहीं बल्कि दक्षिणी जर्मनी के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे कि स्विस आल्प से निकलकर भ्रंश घाटी से प्रवाहित होते हुए उत्तरी सागर में गिरती है और जर्मनी का प्रसिद्ध शहर बॉन इसके तट पर ही स्थित है। तो यह जर्मनी से प्रवाहित होती है और राइन नदी पश्चिमी एवं दक्षिणी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग भी देती है। आगे बात करते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है आपका, अरब देश के प्राय मतलब कौन सा देश जो अरब प्रायद्वीप का हिस्सा नहीं है। इसके बाद बात करेंगे यहाँ पे तो इसमें अगर आपको बताना है कि ओमान है, इराक है, कुवैत है, सीरिया है, तो भैया कौन कौन सा देश नहीं है, तो केवल सीरिया आपका इसमें शामिल नहीं होगा, जबकि ओमान, इराक, कुवैत ये जितने भी देश हैं ये सारे के सारे किसमें अरब प्रायद्वीप के अंतर्गत आ जाते हैं। तो अगर आप देखोगे अरब प्रायद्वीप में आपको देखने को मिले सऊदी अरब, यमन, ओमान, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, कतर, कुवैत, ये सभी देश आते हैं, जबकि सीरिया अरब प्रायद्वीप का हिस्सा नहीं होता है। ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में बात करेंगे तो यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित है, इस वाले छोर पे स्थित होती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया का अगर पूरा मैप अगर हम बना दें तो इस वाले तट पे होती है, और साथ ही साथ इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर से अधिक है। तो ऐसा नहीं है, इसकी लंबाई लगभग जो है कि 2300 किलोमीटर के आसपास ही है, ज्यादा 2500 नहीं। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा वाला गलत हो जाएगा। आगे देखते हैं ऑपरेशन अजय। अब ये देखो, ये तत्कालीन जो है कि एक प्रश्न है, करंट अफेयर से रिलेटेड है, जो कि हमास और इसराइल के संघर्ष को चलते समय जो है कि निकालने का प्रयास किया गया। तो इस समय जो है कि भारतीयों को वहां निकालने का प्रयास किया जाता है, इसलिए तो ऑपरेशन आपको गंगा याद रख लेना होगा, ऑपरेशन अजय याद रख लो। नहीं तो अभी एक नया ऑपरेशन चलाया गया था जो मैंने आपको करंट अफेयर्स में पढ़ाया था, ऑपरेशन इंद्रावती, जो हैती के गृह युद्ध से, अ, संघर्ष हो रहा था हैती में, जो आपका कैरिबियन देश है, वहां से भारतीयों को सुरक्षित निकालने के लिए किया गया था। तो ऐसे प्रश्न आपसे बनाए जाते हैं। बुरहान उल मुल्क सादत खां के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो अगर आप देखोगे अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सादत खां था, बिल्कुल सही बात है, और उसने सैयद बंधुओं के विरुद्ध षड्यंत्र में भाग भी लिया था, यह भी सही है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा कि एक और दो दोनों ही स्टेटमेंट आपके सही हैं। मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के शासनकाल में अवध के स्वतंत्र राज्य का निर्माण हुआ। इस राज्य का संस्थापक सादत खां था। सैयद बंधुओं के विरुद्ध रचे गए षड्यंत्र में सादत खां ने सम्राट मोहम्मद शाह का पक्ष लिया था और उसके इस कार्य से प्रसन्न होकर मोहम्मद शाह ने उसे पांच हजारी और सात हजारी मनसब भी दिया था। आगे देखते हैं, यहाँ पे कुछ जोड़े दिए हुए हैं, जैसे कि मिलान करना, जैसे बुक से रिलेटेड है, ठीक है, बुक से संबंधित है। जैसे कार्ल मार्क्स की बात करें, अच्छा यहाँ पे कह रहा है कि which of the following pairs is not correctly matched. तो कार्ल मार्क्स का principles of political economy and taxation, ये इसकी पुस्तक नहीं है, जबकि गुन्नार मिडल की एशियन ड्रामा है, एडम स्मिथ की वेल्थ ऑफ नेशंस है, जेम्स कीन्स की general theory of employment interest and money, तो ये इसकी प्रमुख जो है कि पुस्तक है। 62 प्रश्न को देखते हैं तो बढ़ती आबादी का पेट भरने के लिए भारतीय कृषि में महत्वपूर्ण तकनीकी और संस्थागत सुधारों की आवश्यकता है। भारत के कई हिस्सों में बड़ी संख्या में किसान अभी भी कृषि के लिए मानसूनी वर्षा और मिट्टी की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर हैं। तो भारत के कई हिस्सों में क्या, लगभग मान के चलो कि पूरे भारत की स्थिति यही होती है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि A and R are true but R is not correct explanation of A. तो जैसे लिख रहा है कि जिस तरह देश की आबादी में वृद्धि हो रही है उसकी तुलना में कृषि क्षेत्र में यंत्रीकरण और तकनीकी और संस्थागत सुधार नहीं हो रहे हैं। हालांकि वर्तमान में भारत खाद्यान्नों के संदर्भ में आत्मनिर्भर हो चुका है, फिर भी कृषि क्षेत्र में तकनीकी और संस्थागत सुधार की आवश्यकता होती है। तो ये सारी चीजें हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं अगला प्रश्न, यूपी से संबंधित है आई थिंक। पहला कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर उत्तराखंड 1960 में स्थापित किया गया, ठीक है। 1901 से लेकर 1905 के दौरान कानपुर, पुणे, सबौर, नागपुर और लायपुर कोयम्बटूर में छह कृषि महाविद्यालय भी स्थापित किए गए थे। तो बिल्कुल इस दौरान जो है कि छह कृषि विद्यालय भी, कृषि विश्वविद्यालय भी स्थापित किए गए थे। तो आज हम लोग दोस्तों यहीं तक करेंगे 63 क्वेश्चन तक, क्योंकि आज थोड़ा दिवाली का पर्व है तो बहुत सारे काम घर में पेंडिंग पड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी मैंने समय निकाल के आपको एक एनालिसिस करके दिखाया कि किस तरीके का पेपर आएगा, जिससे एक आरओ के जो हमारे टेस्ट सीरीज की जो शुरुआत नहीं हो पा रही थी, तो आज हमारा अच्छा दिन था, आज हमने शुरू कर दिया है। और आपको इसका सेकंड पार्ट हो सकता है शाम में मिल जाएगा या फिर कल भी मिल जाएगा, और फिर उसके बाद RO-ARO की हम लोग टेस्ट सीरीज को शुरू कर देंगे। और सबसे पहले हम ध्येय आईएएस की टेस्ट सीरीज को करेंगे, उसके बाद और भी जो ऑथेंटिक और अच्छी टेस्ट सीरीज होंगी हम उसे शुरू करेंगे। सबकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो चैनल को जरूर ज्वाइन कर लो, सब्सक्राइब कर लो, ताकि वीडियो की अपडेट और चैनल की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।